हेलो दोस्तों दोस्तों कैसे हो आप सब। आपका भाई हाजिर है नई वैकेंसी के साथ। जैसा कि आपने थंबनेल में देखा है कि आज की जो वैकेंसी आ रखी है वो आ रखी है लार्सन एंड टुब्रो की तरफ से। यहाँ पे बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटी निकाला गया है। बेसिकली ये जो अपॉर्चुनिटी रहेगा फ्रेशर के लिए रहने वाला है और यहाँ पे न्यूज़पेपर में भी इन्होंने एडवर्टाइजमेंट दे रखा है, ऑफिशियली वेबसाइट पे भी इन्होंने एडवर्टाइजमेंट दे रखा है। दोनों को मैं आपको बताने वाला हूँ। सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, कैसे Apply करना है, यहाँ पे आपका सीटीसी क्या रहेगा, जॉब लोकेशन क्या रहने वाली है, इन सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। वीडियो को आपको पूरा देखना है बिना स्किप किए। अगर आप फ्रेशर की कैटेगरी में आते हैं और आपने इंजीनियरिंग कर रखा है, इन सारी ब्रांचेस से जो मैं आपको बता रहा हूँ, लाइक सिविल में कर रखा है, ठीक है, मैकेनिकल में कर रखा है, या फिर अगर आपने इलेक्ट्रिकल में कर रखा है, मेटलर्जी में कर, कर रखा है, माइनिंग में कर रखा है, केमिकल में कर रखा है, इन्वायरमेंट में कर रखा है, या फिर फायर एंड सेफ्टी में कर रखा है, या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स इंस्ट्रूमेंटेशन में कर रखा है, सी एस I T और भी बहुत सारी ब्रांचेज आपको दे रखी है, उसके बारे में बात करेंगे। इन सारी ब्रांच में अगर आपने इंजीनियरिंग कर रखा है और फ्रेशर की कैटेगरी में अगर आपका बैच 2022 का है तो भी यहाँ पे आप एलिजिबल रहेंगे। तो बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी है। सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में भी बात करेंगे, इसमें पेपर में क्या-क्या आपका पैटर्न आएगा उसके बारे में भी बात करने वाला है, बट आपको वीडियो पूरा देखना है बिना स्किप किए। तो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो मेरे भाई वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, क्योंकि जब भी आप वीडियो को लाइक करते हो तो हमको मोटिवेशन मिलता है ऐसी बेहतरीन वीडियो बनाने का, और ये वीडियो ऑटोमेटिकली उन लोगों तक पहुंच जाएगी जो कि एलिजिबल रहने वाले हैं। तो यहाँ पे जो आपका लाइक का टारगेट रख रहे हैं वो 700 प्लस आपका लाइक का टारगेट रख रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे बल्क में हायरिंग होने वाला है। एक बच्चा नहीं, दो बच्चा नहीं, अप्रॉक्स आपको जो मिनिमम यहाँ पे पोस्ट देखने को मिलेगी हज़ार से ज़्यादा, और पैन इंडिया लोकेशन आपको अलग से देखने को मिलने वाला है। तो 700 से ज़्यादा आपको लाइक करवा देना है। कमेंट बॉक्स में आपको अपनी ब्रांच को मेंशन कर देना है अगर आपने बी बी टेक किया या फिर डिप्लोमा किया है तो, और आप अपने ट्रेड को भी मेंशन कर सकते हैं अगर आपने यहाँ पे I T I किया है तो, ताकि आने वाली नेक्स्ट वीडियो का अपडेट आपको अपनी ब्रांच और आपको अपने ट्रेड से रिलेवेंट देखने को मिले। और डिस्क्रिप्शन में कुछ लिंक्स प्रोवाइड किए गए हैं, Telegram Channel का, व्हाट्सएप ग्रुप का, लिंक्डइन का, इंस्टाग्राम का और फेसबुक ग्रुप का, जाके यहाँ पे ज्वाइन कर लेना। यहाँ पे आपको प्रीमियम टाइप की जॉब का अपडेट देखने को मिलेगा। जो जॉब मैं यूट्यूब पे अपलोड नहीं कर पाता उसका अपडेट मैं यहाँ पे डाल देता हूँ, तो जल्दी से जाके इसको ज्वाइन कर लेना। और यहाँ पे बेस्ट अपॉर्चुनिटी देखने को मिलेगी और यहाँ पे सर्विस रहेगी free of cost, life time validity के साथ देखने को मिलने वाली है। तो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे इस चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, पास में जो घंटे वाला आइकन है उसको दबा दे, ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो का Notification सबसे पहले मिल पाए। और आपका भाई इस चैनल पे इंजीनियरिंग जॉब अपडेट लाता रहता है, तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं।
जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, अब मैं आपको बताने वाला हूँ कि यहाँ पे क्वालिफिकेशन क्या रहेगा, डिटेल के अंदर अप्लाई कैसे करना है, उन सारी चीज़ों के बारे में बात करने वाले हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको न्यूज़पेपर का कटिंग दिखा रहा हूँ जिसमें यहाँ पे इन्होंने पब्लिश किया है। ये जो आपका न्यूज़पेपर रहेगा वो आपका न्यूज़पेपर यहाँ पे रहने वाला है टाइम्स ऑफ इंडिया, आप देख सकते हैं यहाँ पे, और 6 जुलाई को यहाँ पे ये पब्लिश हुआ है, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं कि यहाँ पे कि इसके बारे में कि यहाँ पे कौन-कौन अप्लाई कर सकता है उन चीज़ों के बारे में। तो यहाँ पे इन्होंने कटिंग दे रखा है, तो हम सबसे पहले बात करते हैं कि अगर आपने ग्रेजुएट किया है, मतलब कि अगर आपने बी बी टेक किया है 2022 के अंदर और आपका कंप्लीट हो चुका है, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। ब्रांचेज कौन-कौन सी एलिजिबल है, आपकी ब्रांच यहाँ पे सिविल है, मैकेनिकल है, इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स है और इलेक्ट्रिकल भी है, ठीक है, कंप्यूटर साइंस भी है, मैक्ट्रॉनिक्स भी है, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन है, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंस्ट्रूमेंटेशन है, इंस्ट्रूमेंटेशन एंड कंट्रोल है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है, आर्किटेक्चर है, नवल आर्किटेक्चर है, मेटलर्जी है, माइनिंग है, केमिकल है, कंस्ट्रक्शन मैनेजमेंट है, वेल्डिंग है, जीआईएस है, इन्वायरमेंटल हेल्थ है एंड सेफ्टी है और फायर एंड सेफ्टी और इंडस्ट्रियल सेफ्टी है। ये सारी ब्रांचेज आपकी यहाँ पे एलिजिबल है। अगर आपने यहाँ पे बी बी टेक किया है, फ्रेशर की कैटेगरी में हो, तो आप यहाँ पे ज़रूर से अप्लाई करिएगा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे अदर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में, क्योंकि वो भी जानना बहुत ज़रूरी है और यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बता रखा है, तो उसके बारे में भी हम डिटेल में बात करेंगे। यहाँ पे इन्होंने बोल रखा है कि आप इंडिया के नागरिक होने चाहिए, पहली बात, और आपका जन्म एक सात उन्नीस सौ अट्ठानवे के बाद का यहाँ पे होना चाहिए। इस डेट पे है तो भी अप्लाई कर सकते हैं और इसके बाद का है तो भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे अगर आपने सेकंड पॉइंट में दे रखा है, आपका यहाँ पे फोर ईयर फुल टाइम आपका कोर्स होना चाहिए, जिसमें आपने टेन प्लस टू किया है या फिर टेन प्लस दसवीं के बाद डिप्लोमा किया है तो भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। क्योंकि बहुत सारे बच्चों के क्वेश्चन ऐसे होंगे, सर मैंने डिप्लोमा किया, टेंथ के बाद सीधा डिप्लोमा किया है, फिर मैंने बीटेक किया, क्या मैं अप्लाई कर सकता हूँ, मैंने ट्वेल्थ नहीं किया, तो आप ज़रूर से अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे इन्होंने मेंशन कर रखा है। एग्रीगेट इन्होंने बोला है कि बी बी टेक के अंदर आपके 65% और 65% से ज़्यादा हो सकते हैं, ठीक है। उससे अगर कम हुए तो आप यहाँ पर अप्लाई नहीं कर सकते। थर्ड पॉइंट भी हमने क्लियर कर लिया। आपके बैकलॉग यहाँ पे नहीं होने चाहिए, आपके सब कुछ क्लियर होना चाहिए, ठीक है। इन्होंने यहाँ पे मेंशन कर रखा है। और यहाँ पे any subject paper not clear during the usual attempt and reattempt for, ठीक है, इन्होंने बोल रखा है कि आपका सेकंड अटैम्प्ट में यहाँ पे नहीं होना चाहिए। अगली बात कर लेते हैं यहाँ पे कि इन्होंने बोल रखा है टेंथ और आपका ट्वेल्थ है, डिप्लोमा है, उसके अंदर आपके यहाँ पे सेवेंटी परसेंट यहाँ पे एग्रीगेट बनने चाहिए दसवीं और बारहवीं के अंदर इन्होंने यहाँ पे मेंशन कर रखा है। और बात कर लेते हैं यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में, तो यहाँ पे जो दो स्टेप्स आपके रहने वाले हैं। पहला जो स्टेप्स आपका रहेगा ऑनलाइन टेस्ट आपको होने वाला है। अप्लाई करने के बारे में बताऊंगा, पहले हम बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा। ऑनलाइन टेस्ट होगा कंप्लीटली आपके यहाँ पे जो ऑनलाइन होने वाला है, मतलब कि घर बैठे आप यहाँ पे इसको दे सकते हैं, ठीक है। आपको कहीं इसका सेंटर वेंटर नहीं रहेगा, घर पे बैठ के ही आपको यहाँ पे पेपर को देना है, ठीक है। पहले आपका रहेगा एप्टीट्यूड टेस्ट रहेगा, दूसरा आपका टेक्निकल टेस्ट रहेगा। अब एप्टीट्यूड टेस्ट में क्या क्या आएगा आपका, यहाँ पे न्यूमेरिकल एबिलिटी आएगी, वर्बल एबिलिटी आएगी और यहाँ पे एनालिटिकल एबिलिटी आएगी। कहने का मतलब ये है कि इसमें मैथ आएगा, ठीक है, रीजनिंग आएगा, ठीक है, और यहाँ पे आपका यहाँ पे मैथ रीजनिंग आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, ठीक है। और बात कर लेते हैं अगले पॉइंट के बारे में। यहाँ पे टेक्निकल टेस्ट रहेगा। टेक्निकल टेस्ट में क्या रहेगा, इसमें आपका जो रहेगा, जो भी आपने बी बी टेक जिस भी ब्रांच में कर रखा है, लाइक सिविल में कर रखा है तो सिविल के क्वेश्चन आएंगे, मैकेनिकल में कर रखा है तो मैकेनिकल में क्वेश्चन आएंगे, और अगर आपने इलेक्ट्रिकल में कर रखा है, इंस्ट्रूमेंटेशन में कर रखा है, फायर एंड सेफ्टी में कर रखा है, कंट्रोल में कर रखा है, तो जिसमें कर रखा है उसी में आपके क्वेश्चन आने वाले हैं। अगला जो यहाँ पे सेकेंड स्टेप रहेगा उसमें आपका यहाँ पे ऑनलाइन टेस्ट के बाद आपका यहाँ पे आपको एक इंटरव्यू होगा जिसको आपको यहाँ पे देना पड़ेगा। Then फिर आपका मेडिकल एग्जामिनेशन आपके यहाँ पे होने वाला है, ठीक है। Apply कैसे करना, आप यहाँ पे क्यू आर कोड दे रखा है, आप इसको डायरेक्टली स्कैन कर सकते हैं। सैमसंग के फ़ोन के अंदर एक स्कैन का ऑप्शन आता है, उसको क्लिक करके आप इसको स्कैन कर लीजिएगा। या फिर आप अगर आप स्कैन नहीं करना चाहते, आपके मोबाइल के अंदर सिस्टम नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, आपको यहाँ पे एक लिंक प्रोवाइड करवा रखा है, आप डायरेक्टली इस पर क्लिक करके Apply कर सकते हैं। अब हम देख लेते हैं कि Apply कैसे करना है एग्जैक्टली उसके प्रोसेस के बारे में। वीडियो को ध्यानपूर्वक देखना, यहाँ पर मैं आपको एक स्टेप्स बताने वाला हूँ। Apply लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दी है, वहाँ पे आप क्लिक करके डायरेक्टली इसको Apply कर सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको ऑफिशियली वेबसाइट पे लेके जा रहा हूँ। सबसे पहले आपको यहाँ पे ऑफिशियली वेबसाइट पे आ जाना है, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ऐसा टैब ओपन हो जाएगा, ठीक है। जैसे ही फिर आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा टॉप पे ही कैरियर का, तो इस कैरियर वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे वहाँ पे आपके सामने ऐसा टैब ओपन हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है, यहाँ पे आप देख सकते हैं अपॉर्चुनिटी फॉर ग्रेजुएट इंजीनियर्स, आपको डायरेक्टली यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ पे ऑल करंट यहाँ पे देख पा रहे हैं ओपनिंग फॉर ग्रेजुएट इंजीनियर्स, इस पर क्लिक करिएगा। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा टैब ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे वही सारी चीज़ें बता रखी है कि एप्लीकेशन फॉर्म दे रखा है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, इन सारी चीज़ों के बारे में इन्होंने बता रखा है। अब हम बात कर लेते हैं Apply कैसे करना है। सबसे पहले आपको बेसिक डिटेल फिल करना है, आपका नेम आधार कार्ड में क्या है, ईमेल आईडी आपको लिख देना है, मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे डाल देना है। Then फिर आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन करेंगे, date of birth, gender male female आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। Then फिर थोड़ा स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पे आपको एजुकेशन डिटेल दसवीं का, बारहवीं का, कॉलेज नेम, क्वालिफिकेशन, ये सारी चीज़ आपको यहाँ पे डाल देनी है। आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन करेंगे, डिसिप्लिन और ईयर ऑफ पासिंग आपको यहाँ पे डाल देना है। ग्रेजुएट के अंदर कितने मार्क्स बने उसको आपको यहाँ पे डाल देना है, ठीक है। एग्रीगेट मार्क्स भी डाल सकते हैं। यहाँ पे आपका रिज्यूम आ जाएगा, यहाँ पे अगर आपका रिजल्ट नहीं है तो आपके यहाँ पे रिज्यूम आ जाएगा। Then फिर दोनों पे यहाँ पे टिक करने के बाद आपको यहाँ पे फाइनली सबमिट वाले Apply वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आपको Apply कर देना है। एक चीज़ का ख्याल रखिएगा कि यहाँ पे जो आपका रिज्यूम का फाइल का फॉर्मेट रहेगा, ठीक है, उसके अंदर दस के बी से लेके मैक्सिमम दो एम बी तक ही रहने वाला है। बहुत सारे बच्चों का पाँच एम बी, बीस एम बी तक का फाइल साइज़ रहता है। तो आप अपने फाइल को थोड़ा मिनिमाइज़ करिए, आपको प्ले स्टोर पे एप्लीकेशन मिल जाएगा, वहाँ पे आप क्लिक करके उस ऐप को डाउनलोड कर लेना, बहुत सारे ऐप है, ठीक है, उसके फाइल को मिनिमाइज़ कर सकते हैं, पीडीएफ फॉर्मेट को, डॉक्स के फॉर्मेट को मिनिमाइज़ कर सकते हैं। आपका फाइल का साइज़ दस के बी से लेके दो एम बी के बीच के अंदर यहाँ पे रहना चाहिए।
ठीक है। अगर आपको यहाँ पे कोई डाउट है, कुछ भी पूछना है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो मेरे भाई आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा उन लोगों तक जिनको जॉब की नीड, एंड कमेंट करके जरूर बताना कि आप कौन सी जॉब सर्च कर रहे हैं, ताकि वो जॉब आपके लिए हम ला सके। And WhatsApp, Telegram, LinkedIn, Facebook से जुड़ने के लिए हमने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, आप डायरेक्टली वहाँ पे क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। ऑल द वेरी बेस्ट, जय हिंद।